Palampur गांव एक बहुत पिछड़ा हुआ गांव है। यहाँ पर सभी लोग मेहनत मजदूरी करके अपना पेट पालते हैं। इसी गांव में दीनानाथ नाम का एक बुजुर्ग आदमी रहता है, जो कि कारखाने में काम करके अपने परिवार का पालन पोषण करता है। परिवार के सभी लोगों का खर्चा दीनानाथ ही उठाता है। दीनानाथ जिस कारखाने में काम करता है, एक दिन वो अचानक बंद हो जाता है।
हे भगवान, ये क्या कर दिया तूने? मुझसे मेरा काम छीन लिया। अब मैं अपने परिवार को कैसे संभालूंगा?
आप चिंता मत कीजिए दादाजी, आपको जल्द ही कोई दूसरा काम मिल जाएगा।
देखो, मेरा पोता कितना बड़ा हो गया है, जो आज अपने दादाजी को समझा रहा है। जैसे ही कोई दूसरा काम मिलेगा, मैं तेरे स्कूल की फीस भर दूंगा बेटा।
दीनानाथ नए काम की तलाश में घर से निकलता है। उसको एक नया काम तो मिल जाता है, पर यहाँ पर उसको पत्थर तोड़ने पड़ेंगे। दीनानाथ अपने परिवार के लिए काम करना शुरू कर देता है। वो दिन भर मेहनत करके पत्थर तोड़ना शुरू करता है।
साहब, मेरा आज का काम पूरा हो गया, मुझे आज के काम के पैसे दे दीजिए। ये लो तुम्हारे पैसे। पर ये तो सिर्फ 200 है। मैंने तो दिन भर काम किया है, उस हिसाब से मुझे ज्यादा पैसे मिलने चाहिए थे। तुम क्या कोई सरकारी नौकरी कर रहे हो? ये पत्थर तोड़ने का काम है। यहाँ पर जितने पत्थर तोड़ोगे उतने ही पैसे मिलेंगे, समझे? पर साहब, इतने पैसे में तो मेरे पोते की स्कूल की फीस भी पूरी नहीं होगी। तो मैं क्या करूं? मुझसे पूछकर पोते को स्कूल में डाला था क्या? चुपचाप पैसे लेकर घर चले जाओ, नहीं तो ये पैसा भी छीन लूंगा तुमसे।
दीनानाथ चुपचाप बेबस होकर यहाँ से घर चला जाता है। घर में दीनानाथ की पत्नी बीमार है, पर उसके पास अपनी पत्नी के लिए दवाई खरीदने के भी पैसे नहीं हैं। वो आज मिले पैसे से या तो अपने पोते की फीस भर सकता है या फिर अपनी पत्नी के लिए दवाई खरीद सकता है। दीनानाथ बहुत सोचता है, फिर दवाई खरीदने के लिए जाने लगता है। दीनानाथ को जाते हुए उसकी पत्नी देख लेती है और उसे रोकती है। कहाँ जा रहे हैं आप इतनी रात को?
तुम्हारे लिए दवाई लेने जा रहा हूं।
मैं तो अब बूढ़ी हो चुकी हूँ, मेरी चिंता छोड़िए और मोहन के स्कूल की फीस के बारे में सोचिए। आज उसको स्कूल से घर भेज दिया गया। अगर कल तक फीस नहीं भरी तो हमेशा के लिए स्कूल से निकाल देंगे। दीनानाथ कुछ नहीं कह पाता और चुपचाप जाकर बिस्तर पर लेट जाता है। वो चिंता की वजह से पूरी रात नहीं सो पाता है।
अगले दिन वो 200 रुपए मोहन को फीस भरने के लिए दे देता है और बिना नाश्ता किए ही काम पर चला जाता है। रास्ते में उसको भूख लगती है तो वो एक समोसा खरीदता है, पर तभी एक बूढ़ी औरत उसके पास आती है। बेटा, बहुत भूख लगी है, कुछ खाने को दे दो। दीनानाथ को उस बूढ़ी औरत की हालत पर तरस आ जाती है और वो अपना समोसा उस बूढ़ी औरत को दे देता है। बूढ़ी औरत आधा समोसा खा लेती है और बचा हुआ समोसा वहीं पर रख कर जाने लगती है। तेरा भला हो बेटा, आज तूने इस गरीब बुढ़िया की भूख मिटा दी। दीनानाथ को कुछ भी समझ नहीं आता कि उस बूढ़ी औरत ने समोसा आधा खाकर आधा वहां क्यों रख दिया। वो देखता है कि बूढ़ी औरत दूर जा चुकी है। उसके बाद वो समोसे की तरफ देखता है तो वो आश्चर्यचकित हो जाता है, क्योंकि वो बचा हुआ आधा समोसा एक बहुत बड़ा हथौड़े का रूप ले लेता है।
लगता है ये बूढ़ी अम्मा जरूर कोई भगवान का रूप रही होंगी और इन्होंने ऐसे बुरे वक्त में मेरी परीक्षा लेकर मुझे ये हथौड़ा दिया। अब इससे मैं ज्यादा पत्थर तोड़ूंगा।
दीनानाथ उस जादुई समोसे के हथौड़े को लेकर काम पर जाता है और उससे पत्थर तोड़ने लगता है। इस समोसा हथौड़े से पत्थर जल्दी जल्दी टूट रहे थे, इसलिए दीनानाथ कम समय में बहुत सारे पत्थर तोड़ लेता है।
मैनेजर साहब, आज तो मुझे ज्यादा पैसे मिलेंगे ना? आज तो मैंने पत्थरों का ढेर लगा दिया।
मैनेजर देखता है कि आज दीनानाथ ने बाकी सभी मजदूरों से भी ज्यादा पत्थर तोड़े हैं। उसको पहले तो यकीन नहीं होता।
हाँ हाँ ठीक है, आज तुम्हें ज्यादा पैसे मिलेंगे, पर ज्यादा खुश मत हो जाओ। तुमने ये मामूली पत्थर तोड़े हैं, कोई बड़ा पहाड़ नहीं तोड़ा है, इसीलिए तुम्हें सिर्फ 500 रुपए ही दूंगा। ठीक है साहब, जो आपको ठीक लगे दे दीजिए।
मैनेजर अपनी जेब से 500 रुपए निकालता है और दीनानाथ को दे देता है। दीनानाथ पैसे लेकर खुशी खुशी वहां से चला जाता है।
आज तो सबसे पहले बीवी के लिए दवाइयां लूंगा, बेचारी कई दिनों से बीमार है।
दीनानाथ दवाई की दुकान पर जाता है और वहां से अपनी पत्नी के लिए कुछ दवाइयां खरीदता है और मोहन के लिए कुछ खिलौने भी खरीद लेता है और उसके बाद वो अपने घर जाता है।
ये लो मोहन बेटा, तुम्हारे लिए मैं घोड़ा लेकर आया हूं।
दादाजी, मुझे स्कूल फीस चाहिए, इसकी क्या जरूरत थी?
उसकी चिंता मत करो बेटा, मेरे पास उसके लिए भी पैसे हैं।
दीनानाथ मोहन को उसकी स्कूल फीस के लिए पैसे देता है और दवाइयाँ लेकर अपनी पत्नी के पास जाता है। इन दवाइयों की क्या जरूरत थी, मैंने कहा था ना कि बस मोहन की फीस भर दीजिए।
हाँ हाँ, तुम तो अब बूढ़ी हो चुकी हो, कई बार सुन चुका हूं मैं ये सब। पर अब किसी को चिंता करने की जरूरत नहीं है। मेरे पास इतने पैसे हैं कि अब मैं सबकी जरूरतें पूरी कर सकता हूं।
दीनानाथ अपनी पत्नी को दवाई देता है। आज दीनानाथ को सुकून की नींद आती है और वो सो जाता है। सुबह उठकर दीनानाथ अपना जादुई समोसा हथौड़ा लेकर काम पर चला जाता है और आज भी दीनानाथ अपने जादुई हथौड़े की मदद से कम समय में ही बहुत सारे पत्थर तोड़ लेता है। ये देखकर मैनेजर उससे जलने लगता है और वो मालिक के पास जाकर जेसीबी मशीन खरीदने की बात करता है ताकि मशीन आने से सभी मजदूरों को काम से निकाल सके।
साहब, अगर हम एक जेसीबी मशीन खरीद लेंगे तो हम जल्दी ही सारे पत्थर को तोड़ लेंगे और हमें मजदूरों को ज्यादा पैसे भी नहीं देने पड़ेंगे। ठीक है, अगर तुम्हें सही लगता है कारखाने के पैसे से एक जेसीबी मशीन खरीद लो।
मैनेजर मालिक से पैसे लेकर एक जेसीबी मशीन खरीदता है, पर वो मशीन चट्टान के बीच में जाकर फंस जाती है और चट्टान कठोर होने की वजह से मशीन खराब हो जाती है।
क्या जरूरत थी साहब इतनी महंगी मशीन खरीदने की? हम लोग अपने हथौड़े से पत्थर तोड़ तो रहे थे। इतनी मजबूत चट्टान है कि जेसीबी मशीन तक खराब हो गई और तू अपने हथौड़े से ये चट्टान तोड़ेगा? बेवकूफ कहीं का।
मैनेजर दीनानाथ का मजाक उड़ाता है, पर दीनानाथ उसकी बात पर ध्यान नहीं देता है और अपना हथौड़ा लेकर चट्टान तोड़ने चला जाता है। कुछ ही देर में दीनानाथ अपने जादुई समोसा हथौड़े की मदद से पूरी चट्टान को तोड़ देता है। ये देखकर मालिक बहुत खुश होता है।
तुमने जेसीबी मशीन खरीद कर मेरे पैसे बर्बाद कर दिए। वो सब मैं तुम्हारी सैलरी में से काटूंगा। और आज के बाद यहाँ का मैनेजर दीनानाथ है और तुम एक मामूली वर्कर हो।
मैनेजर बनने के बाद दीनानाथ सभी गरीब मजदूरों के साथ अच्छा व्यवहार करता है, उन्हें काम के हिसाब से पूरे पैसे देता है, जिससे कि सभी मजदूर मन लगाकर काम करते हैं। और ये छोटा सा कारखाना देखते ही देखते एक बहुत बड़ी कंपनी बन जाती है।
प्रीतमपुरा में मुन्ना पहलवान का ही दबदबा था। मुन्ना शरीर से बड़ा और स्वभाव से क्रूर था। उसे गुस्सा बहुत आता था
मुझसे बहस करेगा, तेरी ये मजाल, आज तुझे सबक सिखाता हूं।
और गुस्से में वो लोगों को मारता पीटता था और इसीलिए सारे गांव वाले उससे डरते थे। और उसकी दूसरी बुरी आदत थी फोकट का खाना।
सुबह सुबह वो माधव के पूरी भाजी के ठेले पर पहुंच जाता था।
ओ माधव भाई, 5 प्लेट पूरी भाजी दे दो।
हाँ भैया, ला रहा हूँ।
और भाजी थोड़ी हिसाब से ही देना, बहुत ही कंजूसी से देते हो।
अरे राक्षस, तू अकेले ही आधी भाजी खा जाता है बार बार मांग कर, और बोलता है मैं कंजूसी से देता हूँ। मेरा बस चले तो तेरी पूरी भाजी में जहर मिला दूं।
अरे आज इतनी देर क्यों लग रही है?
आया भैया।
माधव को न चाहते हुए भी मुन्ना पहलवान को फोकट में पूरी भाजी देनी पड़ती थी, क्योंकि सारे गांव वालों की तरह वो भी मुन्ना पहलवान से डरता था। पूरी भाजी खाने के बाद मुन्ना पहलवान समोसा खाने जोगी के समोसे के ठेले पर पहुंचा।
अरे जोगी, 10-12 समोसे दे चटनी के साथ।
हाँ देता हूँ।
अरे इस गधे का कुछ तो करना पड़ेगा, हर दिन मुफ्त का समोसा खाने आ जाता है, इसकी वजह से मेरा कितना नुकसान हो रहा है। हे भगवान, कोई तो उपाय दे दो। अरे जोगी, लाल वाली चटनी भी दे। हाँ हाँ दे रहा हूँ।
मुन्ना पहलवान सारे समोसे खाकर डकार मारकर वहां से निकल गया। पर अब जोगी सोच में पड़ गया कि वो मुन्ना पहलवान से कैसे छुटकारा पाएगा। जोगी माधव से मिलने उसकी दुकान पर गया।
क्या हुआ भाई, आज तुम यहाँ?
अब क्या बताऊं माधव भैया, मुन्ना पहलवान की फुकटखोरी से परेशान हूं।
अरे परेशान तो मैं भी हूँ, पर क्या कर सकते हैं। मुन्ना पहलवान से भला कोई कुछ बोल सकता है? वो बात बात पर गुस्सा हो जाता है और लोगों को पीटने लगता है।
हाँ वो तो है, उसे शक्ति से तो हराया नहीं जा सकता, पर युक्ति से।
अब तुम्हें ही कुछ सोचना होगा जोगी। मेरी तो जिंदगी कट गई उस मुफ्त खोर को मुफ्त में खिलाते खिलाते।
ठीक है भैया, मैं कुछ ना कुछ सोच ही लूंगा।
उस दिन से जोगी तरीका ढूंढने लगा कि कैसे वो मुन्ना पहलवान से छुटकारा पा सकता है। दिन रात स्टॉल पर काम करते करते भी वो वही विचार करता था। एक रात की बात है, जोगी अपना स्टॉल बंद कर रहा था। तभी उसके पास एक बुढ़ा आदमी आया।
बेटा, समोसा है क्या?
आखिरी दो है, ये लीजिए।
कितने पैसे हुए बेटा?
अब क्या पैसे लूं चचा, आखिरी दो थे, आपके लिए मुफ्त थे।
अच्छा, तुमने मेरा पेट भर के मेरी मदद की, तो अब मैं भी तुम्हारी मदद करूंगा।
वो कैसे?
ये लो जादुई पाउडर, इसे कल अपने समोसे में मिला देना और उसे समोसे खाने का चैलेंज देना। तुम खुद अपने बनाए हुए समोसे खाना। मुन्ना एक समोसा से ज्यादा खा ही नहीं पाएगा और वो हार जाएगा, है? और फिर वो कभी भी फोकट का समोसा नहीं खाएगा।
सच्ची?
हाँ।
और फिर वो बूढ़ा आदमी अदृश्य हो गया। जोगी काफी देर तक उस जादुई पाउडर को देखता रहा। अगली सुबह समोसा बनाते वक्त जोगी ने समोसों में वो पाउडर मिला दिया।
अब आएगा मजा।
और फिर जोगी हमेशा की तरह अपने समोसे बनाने लगा। रोज की तरह मुन्ना पहलवान पहले पूरी भाजी के स्टॉल पर गया। वहां उसने 5 प्लेट पूरी भाजी खाई और फिर समोसा खाने के लिए चल पड़ा।
अरे जोगी, 10-12 समोसे दे दे चटनी के साथ। भाई आज ना मैं आपसे शर्त लगाना चाहता हूँ, आपसे ज्यादा समोसा मैं खा सकता हूँ। अरे ऐसा हो ही नहीं सकता। मुझे भरोसा है कि मैं आपको समोसा खाने के कंपटीशन में हरा दूंगा। अच्छा तो चल हो जाए चैलेंज, सारे गांव को बुला। ठीक है।
अपने समोसे के स्टॉल के बाहर एक बेंच लगा दिया और उस बेंच पर 2 बड़ी बड़ी प्लेट में समोसे रख दिए।
आज मैं और मुन्ना भैया दोनों समोसा खाने की प्रतियोगिता में भाग लेंगे। अगर मुन्ना भैया जीते तो मैं जिंदगी भर उनके घर पर सुबह समोसे की डिलीवरी करूंगा, वो भी फ्री। और अगर जोगी जीता, जो कि असंभव है, तो मैं कभी भी मुफ्त का नहीं खाऊंगा। तो यह तय रहा, अगर मुन्ना जीतता है तो जिंदगी भर जोगी मुन्ना को समोसे की होम डिलीवरी देगा, पर अगर जोगी जीतता है तो मुन्ना मुफ्तखोरी करना छोड़ देगा, वो हर चीज के पैसे देगा। ये प्रतियोगिता बहुत ही दिलचस्प है। एक तरफ है मुन्ना पहलवान और दूसरी तरफ है जोगी। आइए देखते हैं इस प्रतियोगिता का अंत क्या होता है।
और फिर सीटी की आवाज से प्रतियोगिता शुरू हुई। मुन्ना और जोगी दोनों ने एक एक समोसा उठा लिया। मुन्ना ने हड़बड़ी में समोसा मुंह में डाल लिया और जोगी आराम से समोसा खाने लगा। मुन्ना समोसा चबाए जा रहा था, पर उसका समोसा खत्म ही नहीं हो रहा था।
बेचारा मुन्ना पहलवान जादुई पाउडर से बना समोसा खाकर वो हार ही जाएगा।
जोगी ने एक समोसा खत्म किया और फिर दूसरा खाने लगा, फिर तीसरा, फिर चौथा। मुन्ना पहलवान अब तक एक ही समोसा खा रहा था।
ये मुझे क्या हो रहा है? मैं खा क्यों नहीं पा रहा हूं? ये मुझे क्या हो गया?
वहां देखते ही देखते जोगी ने 8 समोसे खा लिए।
लगता है मुन्ना पहलवान का पेट भरा हुआ है, वो तो एक भी समोसा खा नहीं पा रहे हैं।
मुन्ना पहलवान ने उसे घूर कर देखा, पर काफी समय से मुन्ना पहलवान से एक भी समोसा खत्म ही नहीं हो रहा था। आखिर तंग आकर मुन्ना टेबल पर से उठ गया।
क्या हुआ मुन्ना भाई?
मुन्ना का आंख, नाक और मुंह सब लाल हो चुके थे। वो समोसा खत्म ही नहीं कर पा रहा था और आखिर अंत में उसने वो समोसा थूक ही दिया।
हाँ, मैं अपनी हार स्वीकार करता हूं।
तो आज एक असंभव जीत प्राप्त की है जोगी ने। जोगी ने 10 समोसा खा लिए और मुन्ना बेचारा हार गया। वो एक भी समोसा खा नहीं पाया। मुन्ना पहलवान इतनी बुरी तरह हारेंगे ये सोचा भी नहीं था।
अरे ये कैसा पहलवान है?
अरे भाई, इससे अच्छा तो जोगी है। मुन्ना पहलवान के तो दिन भर गए।
गांव वाले तरह तरह से मुन्ना पहलवान का मजाक उड़ा रहे थे और इस बार मुन्ना को सबकी बातें सुननी पड़ रही थी। मुन्ना पहलवान पहली बार प्रतियोगिता हारा था।
लानत है मुझ पर।
मुन्ना अपना मुंह छुपाकर वहां से भाग निकला। सारे गांव वालों ने जोगी की बहुत तारीफ की।
वाह जोगी, तुमने तो कमाल ही कर दिया। तूने हम सबकी समस्या हल कर दी। और भैया, मुन्ना पहलवान ने तो मुंह की खाई है। लगता नहीं कि अब कोई गांव वाला उससे डरेगा। <laughs>
उस दिन से मुन्ना का दबदबा खत्म हो गया। अब गांव वाले उससे डरते नहीं थे और न ही वो मुफ्तखोर बनकर गांव वालों के ठेलों से मुफ्त में खाया करता था।
अरे माधव भाई, 3 प्लेट पूरी भाजी दे दो और ये लो पैसे।
देता हूं मुन्ना भैया।
मुन्ना की मुफ्तखोरी का अंत हुआ और ये सब जादुई पाउडर से बने जादुई समोसे की वजह से हुआ। अशोक एक बनकाम मजदूर था जो शहर में मजदूरी करके अपने परिवार का पेट पालता था। उसको रोज की मजदूरी से 300 रुपए मिला करते थे। अशोक एक किराए के घर में रहता था अपने पूरे परिवार के साथ। उसके परिवार में उसकी पत्नी अनुराधा और उसके 3 बच्चे थे, भुवन, जीवन और नंदिनी।
ये लो अनुराधा, आज की दिहाड़ी।
हाँ, कल मैंने किराएदार को 3000 किराया दे दिया।
अच्छा किया,
हाँ, काश आपका वेतन बढ़ जाए। इतने कम वेतन में हम पैसे कैसे बचत कर सकते हैं?
भगवान करे ऐसा जल्दी हो, पर अब जो भी है वो है। कम से कम मैं खुश हूं कि हमारे खाने के लाले नहीं हैं। बच्चे स्कूल जा रहे हैं और हम भर पेट खाना खा रहे हैं। भगवान को लाख लाख धन्यवाद।
हाँ बिल्कुल, भगवान जी की हम पर बहुत कृपा है। अशोक और अनुराधा भले ही गरीब थे, पर उन्हें अपनी परिस्थिति से कोई बैर नहीं था। वो खुश थे और संतुष्ट थे। अनुराधा अक्सर गरीबों की मदद किया करती थी। एक दिन की बात है, अनुराधा बाजार में सब्जियां खरीद रही थी। तभी उसने देखा कि एक बूढ़ी औरत रास्ते पर भीख मांग रही है। बहुत भूख लगी है बेटा, कई दिनों से कुछ नहीं खाया।
आसपास के लोग बूढ़ी औरत को देख रहे थे, पर कोई भी उसे पैसे नहीं दे रहा था। अम्मा, आपको बहुत भूख लगी होगी ना, आइए मेरे साथ। अनुराधा उस औरत को बगल के एक छोटे से ढाबे पर ले गई। भैया, अम्मा को पेट भर के खाना खिला दो, ये लो पैसे। अनुराधा ने ढाबे वाले को पैसे दे दिए और ढाबे वाले ने अम्मा को खाना खिला दिया। कई दिनों से भूखी अम्मा हड़बड़ी में खाना खाने लगी। अनुराधा वहीं पास बैठी थी। जब अम्मा ने पूरा खाना खा लिया, और कुछ चाहिए अम्मा? नहीं बेटा, पेट भर गया। भगवान तुम्हारा भला करे, तुम जुग जुग जियो, हमेशा खुश रहो। अनुराधा ने अम्मा के हाथ में कुछ और पैसे दिए। ये रखिए, आपको जब वापस भूख लगेगी कुछ खा लीजिएगा। शुक्रिया, तू बहुत अच्छी है बेटा, तेरे साथ कभी बुरा नहीं होगा। जब तुझे मदद की जरूरत होगी तुझे मदद हमेशा मिलेगी। अनुराधा वहां से मुस्कुराकर चली गई। अनुराधा की तरह अशोक भी बहुत अच्छा था। वो भी लोगों की मदद कर दिया करता था।
चाचा, मैं आपकी मदद कर देता हूं। पर बेटा, ये बहुत भारी है। मजदूर के लिए ये कौन सा भारी होगा। चलिए।
अशोक ने उस बूढ़े आदमी का सामान उसके घर तक पहुंचाया।
शुक्रिया बेटा, तेरी बहुत मेहरबानी है। भगवान तेरा हमेशा अच्छा करे। अब मैं चलता हूं चाचा।
अनुराधा और अशोक भले ही गरीब थे, पर वो किसी की भी मदद के लिए हमेशा तैयार रहते थे। अनुराधा और अशोक के अच्छे कर्मों की कोई गिनती नहीं थी। उन्हें जब मौका मिलता वो किसी न किसी की मदद किया करते ही थे। कुछ महीने बीत गए। एक दिन अशोक एक बिल्डिंग का बनकाम कर रहा था। वो काफी ऊंचाई पर चढ़ा था और बदनसीबी से उसके पैरों के नीचे का बम्बू टूट गया और अशोक इतनी ऊंचाई से नीचे गिरा कि वो जख्मी था। जब उसे हॉस्पिटल ले जाया गया तो डॉक्टर ने उसकी पट्टी कर दी।
भगवान का शुक्र है कि कोई गहरी चोट नहीं आई है। घुटने की एक हड्डी टूट गई है, जिसे जुड़ने में 2 से 3 महीने लग सकते हैं, पर तब तक इन्हें बिल्कुल भी काम नहीं करना होगा।
2-3 महीने? 2-3 महीने आराम करने की बात सुनकर दोनों सहम गए। अशोक तो एक दिहाड़ी वाला मजदूर था, उसे तो रोज काम के ही पैसे मिलते थे। 2-3 महीने अगर उसे घर पर बैठना पड़े तो उसका घर कैसे चलेगा?
अब हम क्या कर सकते हैं?
आप फिक्र मत कीजिए, मैं कुछ ना कुछ काम ढूंढ लूंगी जिससे हमारा गुजर बसर तो हो ही जाएगा।
और कोई रास्ता भी नहीं है। सोचा नहीं था भगवान ये दिन भी दिखाएगा।
अशोक और अनुराधा के बचाए हुए पैसे इलाज में खर्च हो गए। अब उनके पास बहुत ही कम पैसे बचे। कुल मिलाकर अब 300 रुपए ही बचे हैं। इसमें तो बस 2-3 दिन का राशन ही आएगा। अब मुझे जल्द ही काम मिल जाना चाहिए। कितने दिनों से मैं काम ढूंढ रही हूँ। भगवान करे मुझे जल्द ही काम मिल जाए ताकि हम पर भूखे मरने की नौबत ना आए।
हाँ, भगवान से यही प्रार्थना है।
खैर, मैं इन पैसों से जो बन पड़ेगा ले आती हूँ।
हाँ,
अशोक और अनुराधा दोनों परेशान थे। उनकी आर्थिक स्थिति विकट थी। वो 300 रुपए लेकर अनुराधा बाजार गई। वहां उसने चावल, दाल और कुछ सब्जियां ले ली। अब अनुराधा के पास बस 10 रुपए बचे थे। वो घर लौट रही थी कि उसका ध्यान उसी बूढ़ी औरत पर गया। बहुत भूख लगी है बेटा, कई दिनों से कुछ नहीं खाया, कुछ खाने को हो तो दे दो। बेचारी, लेकिन आज इसे पेट भर के खाना खिलाने के लिए मेरे पास पैसे भी नहीं हैं। बस 10 रुपए हैं, इसमें क्या आएगा? अनुराधा ने यहाँ वहां देखा तो एक पकौड़े की दुकान थी। मुझे 10 रुपए के पकौड़े दे दीजिए। अनुराधा ने दुकानदार को 10 रुपए दिए और पकौड़े ले लिए। वो पकौड़े लेकर अनुराधा उस बूढ़ी औरत के पास गई। अम्मा, आज मैं तुम्हें पेट भर तो नहीं खिला सकती, पर ये खा लो। उस बूढ़ी औरत ने पकौड़ों के कागज को हाथ लगाया और बोली, आज ये पकौड़े तू अपने घर ले जा बेटी, समझ ले मैंने खा लिए, आज इस पर तेरा हक है। अम्मा, पर आपको भूख लगी है ना? वो बूढ़ी औरत मुस्कुराई और देखते ही देखते अनुराधा की आंखों के सामने से ओझल हो गई। अनुराधा हड़बड़ा गई। वो बूढ़ी औरत को यहाँ वहाँ ढूंढ रही थी, पर वो उसे कहीं नहीं मिली। फिर अनुराधा घर लौटी, अपने पति अशोक को ये सारी बातें बताई।
ऐसे कैसे कोई गायब हो सकता है?
पता नहीं, मैं भी हैरान थी।
अच्छा, वो पकौड़े दिखाओ।
अशोक ने पकौड़े का कागज खोला और दंग रह गया। कागज के अंदर सोने के पकौड़े रखे थे।
सोना? इतना सारा सोना?
ये सच है क्या?
हाँ, पर कैसे?
शायद उस बूढ़ी औरत की वजह से उस रोज उन्होंने मुझे आशीर्वाद दिया था। शुक्रिया, तू बहुत अच्छी है बेटी, तेरे साथ कभी बुरा नहीं होगा। जब तुझे मदद की जरूरत होगी तुझे मदद हमेशा मिलेगी।
हाँ, तुम्हारी अच्छाई की वजह से हमें आज अपनी जरूरत के समय मदद मिली है अनुराधा।
भगवान का लाख लाख शुक्रिया। इस दिन के बाद अशोक और अनुराधा की जिंदगी बदल गई। अशोक का इलाज हो गया और अब वो बनकाम मजदूर नहीं रहा। अनुराधा और अशोक ने खुद का घर खरीद लिया और एक दुकान भी। अब दोनों साथ काम करते थे। सोने के पकौड़ों ने अशोक और अनुराधा की जिंदगी ही बदल दी।